प्रवाइब देशी इंडिया को और दबाईए बैल आइकन को मेरा वीडियो पहले देखने के लिए वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब बटन दिख जाएगा उसको दबाईए नमस्कार दोस्तों देशी इंडिया में आपका फिर से स्वागत है तो आज के से एपिसोड में जो आपनों के लिए लेकर आया हूँ वो आपनों की डिमांड पर लेकर आया हूँ आप लोग कहते हैं सर कुछ ऐसा बताईए कोई ऐसे जैल या कोई क्रीम बताईए जो कि मैं घ अच्छे टिप देते रहिएगा तो उसके लिए आपको मुझे फॉलो करना पड़ेगा उसके लिए आप नीचे जो सब्सक्राइब बटन देख रहे हैं वहाँ पर हूँ जाईए वहाँ पर मुझे सब्सक्राइब करिए उसके बाद मैं आपको जब भी कोई नए वीडियो लेकर रहूंगा आपको ज़रूरी नोटिफिक्सन मिलेगा और हाँ मैं आपको एक वागा दोर बता दूँ अगर आपको इस वीडियो के पुछ भी पूछना हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में डालीएगा मैं आपको इसका रिपलाइक देता रहूंगा अपने दोस्तों रिस् बहुत ज़र फायदे मंद होगी चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ करता है अब कि जैसे कि आप लोग जानते हैं कि अपने घरों में कोई ने कभी ने कोई प्रॉब्लम्स तो होती रहती हैं चलती रहती हैं बच्छे हैं बड़े हैं बूडे हैं बहुत सारे लोग हैं तो क्य यह कभी चोट लग जाती है, कभी जलना हो जाता है, कभी कोई गिर जाता है, घुटनों में दर्द होने लग जाता है, खुन निकल आता है, गर्दन में थोड़ा सा छिलपन हो जाता है, या उंगलियों में लग जाती है, तो उसके लिए आप इसको यूज कर सकते हैं, यह जाट जाए चिल जाए जल जाए उसके लिए रख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है बच्चे कभी-कभी खेल रहे हो तो गिर जाते हैं गोटनों में लग जाती है वहाँ पर भी आप इसको यूज कर सकते हैं ठीक है अगर आप मले कभी खाना ना बना रहे हैं उस टाम पर अगर चाले बाले समस्य आउ समझ में आए तो वहाँ पर भी आप इसको यूज कर सकते हैं जलने के बाद जो चाला सा नहीं होए तो वहाँ पर भी आप इसको यूज कर सकती है हीलो काइंड है ठीक है इंजरी के लिए है जल चोट के लिए चलना चलना करना सब के लिए है तो आप इसको बेड़ड़क यूज़ करेंगे तो उससे आपको बहुत ज़दा फाइदा होगा कोई दिकत नहीं है आप इसको बिल्कुल यूज़ करेंगे ये आपको फाइदा ही देगा ठीक है और हाँ मैं आपको बता दू जैसे वीडियो शुरूगा दे बताया था आप कोई भी सब लोग घरों में कहते हैं कि ये कर लीजे वह कर लीजे जैसे माली ये कभी कभी सुना होगा जल गया तो पेस्ट लगा लिए ठीक है थोड़ी दिर के लिए पेस्ट लगा सकते हैं लेकिन आप उसको अटाकर अपना एक जैल ही लगा ये प्रॉपर ताकि आपको उससे दा लगवाने ही पड़ते हैं कई कई मैंने गाओं में भी सुना है कि बस लाल मिर्ची रख दो और इंप्रेक्शन कहता है उसके बाद कोई दिक्कर नहीं होती लेकिन जब प्रॉबलम सुरू होना होती है न तो उससे बहुत जादे नुक्शान भी होते हैं इसलिए थोड़े लेकिन कभी कभी डॉक्टरों का भी सुनिये ताकि आपको उससे कोई नुक्शान भी ना हो और आपको इस वीडियो से कुछ भी पूछना होना तो मेरे कमेंड बॉक्स में डालीएगा मैं आपको रेपलैक देता रहूंगा तो हीलो काइंड जो आप किसी मेडिकल पर आसान हुगा करें तो आप कमेंड बॉक्स में डाल दीजे मैं अगर हो सके तो इसकी वीडियो भी बनाऊंगा ठीक है आपको इस वीडियो से कुछ भी पुछना हो तो बताइएगा और हाँ देश इंडिया को सपोर्ट करिए और मेरे एक नया इंस्टागराम चैनल ही बनाया है मै मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिए वहाँ पर जाकर आप मुझे इंस्टागर फॉलो भी कर सकते हैं ठीक है चलिए धन्यबाद